तो दोस्तों आज के इस वीडियो में एक वाटर boat बना रहा हूँ। इस boat को बनाने के लिए मैंने किसी भी D C motor या किसी भी बैटरी का इस्तेमाल करके इसे नहीं बनाया। और जैसा कि मैं अपने सभी वीडियोस में करता हूँ कि एकदम आसानी से मिलने वाली चीज़ों का इस्तेमाल करके मैं अपने सभी वीडियोस को बनाता हूँ, इसमें भी मैंने वैसा ही किया है। एकदम आसानी से मिलने वाली चीज़ों का इस्तेमाल करके इसे भी बनाया है, ताकि अगर आप में से कोई भी इसे बनाना चाहे तो आपको थोड़ा भी मुश्किल ना हो, आप इसे बहुत ही आसानी से बना ले। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Jai Hind दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आपका हमारे चैनल Experimenter Boys में स्वागत है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना ना भूले, और अगर आप हमारे चैनल पे अभी तक नए हो तो प्लीज़ Subscribe करना तो बिल्कुल से ना भूले, ताकि आप हमारे चैनल पे आने वाले एक से बढ़ के एक डिफरेंट एंड यूनिक वीडियोस को मिस ना कर सके। And thank you so much guys.
यहाँ पे मैंने एक two point two five litre का कोल्ड ड्रिंक बॉटल लिया है। अब मैं क्या करूँगा, देखिए एकदम बीचों बीच इसे कट करूँगा। तो एकदम इसे क्या करना है, बीच में से कट करना है। हाँ, लेकिन याद रहे कि देखिए जिस तरीके से मैंने कट किया पूरा इसे नहीं कट करना है, थोड़ा सा छोड़ देना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे देखिए मैंने एक साइकिल के तीली का इस्तेमाल किया है। अब मैं क्या करूँगा, इसमें से एक छोटा पीस निकाल लूँगा, देखिए कुछ इस तरीके से। और सैंड पेपर की मदद से मैं क्या करूँगा, इसे रब कर लूँगा एकदम अच्छे से। कुछ इस तरीके से मैं इसे रब कर लूँगा एकदम अच्छे से। और यहाँ पे देखिए मैंने एक यूज्ड पेन का इस्तेमाल किया है। इसमें से भी क्या करना है, हमें एक छोटा पीस निकाल लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से इसमें से भी मैंने एक छोटा पीस कट कर लिया है। इसको क्या करना है, हमें जो तीली कट किया था हमने देखिए उसके अंदर डालना है। अब हमें क्या करना है, इसको एकदम बीचों बीच चिपकाना है। तो उसके लिए यहाँ पे मैं मार्कर से निशान लगा रहा हूँ दोनों साइड इसके कुछ इस तरीके से। तो ये दोनों जो हमने निशान बनाया हुआ था उसके बीच में हम क्या करेंगे, फेविक्विक को लगा देंगे कुछ इस तरीके से, और इसको खिसका के बीच में कर देंगे। तो यहाँ पे बीच में करने के बाद थोड़ा और मजबूती के लिए साइड से भी थोड़ा थोड़ा हम फेविक्विक को गिरा देंगे। यहाँ पे देखिए मैंने इस शेप का केबल क्लिप लिया है। अगर आप चाहे तो इस तरीके के किसी भी डब्बे का इस्तेमाल करके छोटा गोला पीस कट कर सकते हैं। तो देखिए इसमें से मैंने कील निकाल दिया है। अब क्या करना है, इसको भी हमें इसके साथ लगाना है कुछ इस तरीके से। तो दोनों साइड हम लगा देंगे इसको। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको भी हम फेविक्विक की मदद से चिपका देंगे एकदम अच्छे से, ताकि ये एकदम मजबूत हो जाए और हिले भी ना। यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके के रबर का इस्तेमाल किया। ये आपको दस से बारह रुपये में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और ये काफ़ी मजबूत भी है। और इसका मैंने देखिए यहाँ पे दो पीस लिया है। उसके बाद क्या करूँगा मैं, इसको देखिए इसके साथ कुछ इस तरीके से लगा दूंगा एकदम अच्छे से। तो सेम जैसे पहला वाला लगा तो उसी तरीके से मैं दूसरा वाला भी लगा दूंगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैंने इस धागे का इस्तेमाल किया, आप चाहे तो किसी और धागे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, देखिए ये जो बीच वाला पार्ट है इसको क्या करेंगे, इसके साथ हम एकदम अच्छे से इसको बांध देंगे कुछ इस तरीके से, एकदम अच्छे से बांध देंगे इसको।
अच्छे से बांध लेने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसको फेविक्विक से चिपका देंगे ताकि ये हिले भी ना। ठीक है, एकदम अच्छे से इसको चिपका देंगे। इन दोनों जगहों पे जहाँ मैंने देखिए मार्क किया हुआ है उन दोनों जगहों पे क्या कर लेंगे, हम दो होल बना लेंगे। होल बना लेने के बाद ये जो हमने बनाया था इसको हमें इसके अंदर लगा देना है। ठीक है, कुछ इस तरीके से हम इसको इसके अंदर लगा देंगे एकदम अच्छे से। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो ये जो रबर इसको क्या करेंगे, हम खींच के एकदम टाइट कर देंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम चिपका देंगे उस तीली के साथ। सेम मेथड से मैंने दूसरे वाले रबर को भी चिपका दिया। और यहाँ पे देखिए हमें एक बीचों बीच यहाँ पे होल करना है, एक होल यहाँ पे करना है। ये देखिए एकदम सीध में होल रहना चाहिए, और एक होल यहाँ पे, ये भी एकदम सीध में रहना चाहिए। ठीक है, तो ये जो बीच वाला होल था उससे हम क्या करेंगे, इस धागे को निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से हम निकाल लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक रिंग शेप का लिया, आप किसी और शेप का भी लेकर इसके साथ कुछ इस तरीके से बांध सकते हैं। तो बांधने के बाद हम क्या करेंगे, इसको भी चिपका देंगे ताकि ये खुले ना। अब देखिए इस तरीके से घुमा घुमा कर क्या करेंगे, हम इस धागे को इसके अंदर भर देंगे कुछ इस तरीके से। तो देखिए जो तीली का बचा हुआ पार्ट था, हम क्या करेंगे, जो रबर है पहले उसे खींच कर हम इस तीली पे चढ़ाएंगे। उसके बाद इस तीली को क्या करेंगे, इस पार से उस पार कर देंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हमने रबर को इसके ऊपर लगा दिया। और ये जो अंदर वाला सेटअप है पूरी तरह से तैयार हो चुका है और आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरीके से वर्क कर रहा है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इस टेप की मदद से इसको एकदम अच्छे से चिपका देंगे चारों तरफ से। टेप से चिपका देने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से देख रहे हैं। और जो ऊपर वाला होल था इसका मैंने पोजीशन चेंज किया है। यहाँ पे देखिए मैंने इसका पोजीशन पीछे कर दिया है। बात यह था कि ये जो ऊपर वाला होल करने की वजह से जो धागा था बाद में इसमें फंसता है, इसलिए मैंने इसका पोजीशन चेंज कर दिया है। और यहाँ पे देखिए मैंने दो छोटे छोटे वो जो पेन था उसके पीसेस और लिए, उसको मैंने यहाँ पे लगा दिया इस तरीके से। यहाँ पे देखिए मैंने चार आइसक्रीम स्टिक का इस्तेमाल किया है और इनमें से दो पे मैंने एकदम इसके बीचों बीच देखिए इस तरीके से निशान लगा लिया है। अब मैं क्या करूँगा, इसे कट करूँगा, लेकिन याद रहे कि इसे पूरा नहीं कट करना, जितना मैंने निशान लगाया बस उतना ही कट करना है। तो इस तरीके से मैं इसे कट कर लूँगा। सेम मेथड से मैंने दूसरे वाले स्टिक को भी कट कर लिया। मैं क्या करूँगा, इन दोनों को देखिए इस तरीके से आपस में फंसा के क्या करूँगा, इसको भी चिपका दूँगा कुछ इस तरीके से। और वो जो दो बची हुई स्टिक है उसको मैं क्या करूँगा, चार पीस करूँगा उसका, और बारी बारी क्या करूँगा इस तरीके से एक एक करके उनको भी चिपका दूंगा इस पर कुछ इस तरीके से।
देखिए सभी स्टिक चिपका देने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसके और मजबूती के लिए छोटा छोटा देखिए ये इस शेप का मैं स्टिक को कट करके इसके ऊपर मैं चिपका दूंगा कुछ इस तरीके से, एकदम अच्छे से मैं चिपका दूंगा। इससे क्या होगा कि इसको और भी ज़्यादा मजबूती मिलेगी और ये टूटेगा नहीं। और दोनों साइड चिपका लेने के बाद ये कुछ इस तरीके का दिख रहा है। यहाँ पे देखिए मैंने दो और केबल क्लिप का इस्तेमाल किया। अब हमें क्या करना है, इन दोनों को आपस में चिपकाना है कुछ इस तरीके से। तो उसके लिए क्या करूँगा मैं, पहले इसको सैंड पेपर से रब कर दूँगा। तो ये देखिए रब करने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब मैं क्या करूँगा, इसको आपस में चिपका दूँगा फेविक्विक से कुछ इस तरीके से। देखिए मैं इसे चिपका दूँगा एकदम अच्छे से। अब देखिए इसको क्या करना है, हमें इसके सेंटर में एकदम अच्छे से चिपका देना है इसको। तो इसको भी हम देखिए इस तरीके से फेविक्विक से चिपका देंगे एकदम अच्छे से इसके सभी तरफ से। और अब देखिए जो व्हील है हमारा एक साइड का, ये पूरी तरह से तैयार हो चुका है। और सेम मेथड से मैंने देखिए दूसरे वाले को भी तैयार किया है। अब देखिए जो दोनों व्हील है इसको हम क्या करेंगे, इसके जगह पे एकदम अच्छे से फिक्स कर देंगे कुछ इस तरीके से। और हम और ज़्यादा मजबूती के लिए क्या करेंगे, इन दोनों को हम फेविक्विक की मदद से चिपका देंगे कुछ इस तरीके से। इससे क्या होगा कि इनको और भी ज़्यादा मजबूती मिलेगी। तो देखिए दोस्तों ये कुछ इस तरीके से वर्क कर रहा है। हाँ, लेकिन यहाँ पे दोस्तों थोड़ी गड़बड़ होगी। देखिए जब भी मैं इसे पानी में छोड़ रहा हूँ तो ये क्या है कि अपना बैलेंस नहीं बना पा रहा है, बस गोल गोल ही घूमे जा रहा है। तो इसका मैंने एक सॉल्यूशन निकाला है। इसका मैंने सॉल्यूशन कुछ इस तरीके से निकाला है कि यहाँ पे मैंने देखिए दो छोटे साइज़ के बॉटल का इस्तेमाल किया, एक इस साइड और एक इस साइड। इन तीनों को क्या किया है, आपस में देखिए तीलियों से जोड़ रखा है कुछ इस तरीके से। हाँ, लेकिन याद रहे कि ये तीनों जो बॉटल है एक ही लेवल में रहने चाहिए। और दोस्तों मैंने इसमें कोई भी चेंजमेंट नहीं किया है।
और दोस्तों देखिए इसमें जो मैंने पिछले वाले मॉडल कंपैरिजन में चेंजमेंट किया है, ये देखिए बहुत ही बढ़िया वर्क कर रहा है और इसका बैलेंस भी बहुत बढ़िया है। हाँ, लेकिन अगर आप लोगों को और भी ज़्यादा रेंज और पावर चाहिए तो आप थोड़ी बहुत चेंजमेंट करके इसका रेंज और पावर दोनों बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो फटाक से इस वीडियो को लाइक कर दे, और अगर आप हमारे चैनल पे अभी तक नए हो तो वो जो सब्सक्राइब वाला बटन है ना, उसे दबाना तो बिल्कुल से ना भूलिएगा, ताकि आप हमारे चैनल पे आने वाले एक से बढ़ के एक डिफरेंट एंड यूनिक वीडियोस को मिस ना कर सके। And friends, thanks for watching.